जय हिंद दोस्तों, स्वागत आपका हमारे YouTube channel new सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ये जो इंडियन आर्मी की ओर से नई भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। ये जो भर्ती आ रही है ये ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है इंडियन आर्मी की ओर से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास कम से कम आठवीं पास का मार्कशीट या आठवीं पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। जब पूरे भारत के लिए सीधी भर्ती आ रही है इंडियन आर्मी की ओर से, मेल एंड फीमेल दोनों इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नहीं आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो इंडियन आर्मी की नई भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। तो इस भर्ती में आपको soldier GD, clerk, soldier tradesman जैसे सभी पोस्ट आपको इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी। टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करें तो वो मेंशन नहीं किया गया है इस भर्ती में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में। तो अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में वो मिलेगी 21,700 से लेकर 69,100 तक आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में, अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि इस भर्ती में जो आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट करवाया जाएगा उसमें हाइट क्राइटेरिया क्या रहेगा। तो अगर आप सोल्जर जीडी या सोल्जर ट्रेड्समैन की पोस्टर्स के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी जो मिनिमम हाइट है वो होनी चाहिए 170 सेंटीमीटर। वही अगर आप क्लर्क की पोस्टर्स के लिए अप्लाई करते हैं तो आपकी जो मिनिमम हाइट है वो होनी चाहिए 162 सेंटीमीटर। इसके बाद चेस्ट क्राइटेरिया के बारे में अगर हम बात करें तो जो आपकी नॉर्मल चेस्ट है वो होनी चाहिए मिनिमम 77 सेंटीमीटर एंड जो मिनिमम एक्सपेंडेबल चेस्ट होनी चाहिए वो होनी चाहिए मिनिमम 82 सेंटीमीटर और जो मिनिमम एक्सपेंशन होना चाहिए आपकी चेस्ट में वो होना चाहिए 5 सेंटीमीटर का। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इस भर्ती में जो आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा उसके बारे में। तो इसमें जो आपका रनिंग टेस्ट होगा उसमें मेल कैंडिडेट्स को 1.6 किलोमीटर की रनिंग करनी होगी 4 मिनट्स एंड 45 सेकंड में। पुशअप्स आपको मिनिमम 10 पुशअप्स लगाने होंगे एंड पुलअप्स की अगर हम बात करें तो मिनिमम 6 पुलअप्स आपको लगाने होंगे। तो ये बात होगी इस भर्ती के फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के बारे में। और फ्रेंड्स, अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू Notification आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो इंडियन आर्मी की ओर से नई भर्ती आ रही है इसके Notification के शॉर्ट में ओवरव्यू के बारे में। तो ये जो भर्ती आ रही है जो इंडियन आर्मी की ओर से नई भर्ती आ रही है, नेम ऑफ the posters की अगर हम बात करें तो इस भर्ती में आपको soldier GD, soldier tradesman and clerk जैसे सभी पोस्ट्स आपको इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर हम बात करें जो इंडियन आर्मी की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है वो मेंशन नहीं किया गया है। इसके बाद अप्लाई मोड जो रहेगा इस भर्ती के लिए वो रहेगा ऑफलाइन। आपके ऑफलाइन Application Form फिल किए जाएंगे। जॉब लोकेशन में ऑल ओवर इंडिया आपकी पोस्टिंग की जाएगी अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो। अगर हम बात करें कि कौन से कैंडिडेट इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, तो ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप इंडिया की, की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास कम से कम आठवीं पास, दसवीं पास या बारहवीं पास, इनमें से कोई एक मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए इस भर्ती के Application Form को फिल करने के लिए। एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में अगर हम बात करें तो अगर आप सोल्जर जीडी में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज है वो सेवनटीन एंड हाफ ईयर से लेकर ट्वेंटी वन ईयर्स तक होनी चाहिए। वहीं अगर आप ट्रेड्समैन एंड या क्लर्क की पोस्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज है वो सेवनटीन एंड हाफ से लेकर ट्वेंटी थ्री ईयर्स तक होनी चाहिए। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पे रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं उनके लिए तीन साल की रिलैक्सेशन दी गई है और जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं उनके लिए पाँच साल की रिलैक्सेशन आपको मिलेगी एज लिमिट में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इस भर्ती की मंथली सैलरी के बारे में। तो अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में वो मिलेगी इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ तक आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में, अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं ये जो इंडियन आर्मी की रैली भर्ती है इसकी स्टार्टिंग डेट क्या है। तो इसकी स्टार्टिंग डेट है फोर्थ ऑफ जनवरी 2022, यानी कि चार जनवरी से जो रैली भर्ती शुरू हो जाएगी। इसके बाद लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो चौदह जनवरी 2022 तक जे आर्मी की रैली भर्ती करवाई जाएगी। Application Form की फीस के बारे में अगर हम बात करें तो चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं लगेगी Application Form को फिल करने के लिए। तो दोस्तों इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं इस भर्ती में, देन आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। तो सबसे पहले तो आपके पास अपना date of birth proof certificate होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपके पास कम से कम आठवीं पास या दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं Application Form के साथ। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपके पास अपना आधार कार्ड या पैन कार्ड होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। और अगर आप एस सी, एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट, करेक्टर सर्टिफिकेट भी होना चाहिए एंड चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपके पास होने चाहिए। तो अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें कि इस भर्ती का अगर आप ऑफिशियल Notification पाना चाहते हैं, इस भर्ती का एड्रेस पाना चाहते हैं कि ये भर्ती कहाँ करवाई जाएगी, या फिर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो इन सभी के लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप हमारी वेबसाइट पे आके सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में। और दोस्तों ये जो crpf की ओर से नई भर्ती आ रही है, अगर आपने जे वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप जे वाली वीडियो भी देख सकते हैं। महिला एंड पुरुष दोनों के लिए जो भर्ती आ रही है crpf की ओर से, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए।
अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो काफ़ी अच्छी सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में। मेल एंड फीमेल दोनों इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।